Audio Jungle.
Hello दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त sahil shafeeque। आप देख रहे हैं Janta Ki Aawaz Aap Tak। इस वक्त मैं मौजूद हूं समस्तीपुर सर्किट हाउस में और हमारे बीच में है अख्तरुल ईमान साहब, Aimim के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं और विधायक भी हैं अमौर से। और आपने देखा था कि इनके पार्टी के जो है चार विधायक जो है आरजेडी में मिल गए थे, जिसके बाद ये अकेले पड़ गए Aimim में। तो सर का यहाँ पर एक संग बुनियाद को लेकर यहाँ पे आना हुआ है, क्या कुछ कहना चाहेंगे? सबसे पहले सर, आपका जो चार विधायक जो आरजेडी में चला गया, तो अब तो आप बिहार में अकेले पड़ गए, तो अब आने वाले चुनाव में आप क्या करेंगे?
असेंबली में मेरी हैसियत <coughs> अकेले की हो सकती है, बिहार में हम अकेले नहीं गए हैं, चार लोग गए हैं और लाखों लोगों की जमात पार्टी के साथ जुड़ी हुई है, इसलिए इसमें अकेलेपन का कोई सवाल नहीं है। आज जो लोग चले गए हैं उनके चले जाने के बाद हम लोग आफियत महसूस करते हैं कि जो लोग मिजाजी एतबार से Aimim को नहीं समझ पा रहे थे, जिसके अंदर में मिल्ली हमीयत और मिल्ली गैरत नहीं थी, ऐसे लोगों को पार्टी की वो को ऐसे लोगों की ज़रूरत भी नहीं थी, वो चले गए हैं और उसने अपना दिखा दिया कि हम मिल्लत के साथ दगा कर सकते हैं, ओहदे के लिए, माल के लिए, इज़्ज़त के लिए कुछ भी कर सकते हैं। और मैं समझता हूँ कि लाखों लोगों ने, माओं ने, बहनों ने, बेटियों ने, परदेसी मज़दूरों ने दुआएं की हैं, रोज़े रखे हैं, मेहनतें की हैं और तब उनको एक उम्मीद कि अपनी क़यादत खड़ी हो रही है। और मैं समझता हूँ कि पचहत्तर सालों के दरमियान में जो हमारी अपनी कमज़ोरों की क़यादत, अक़लियतों की क़यादत खड़ी हो रही थी, इसको दगा इन लोगों ने दिया है, आने वाली नस्लें इसको माफ़ नहीं करेंगी। और साथ ही वो पार्टी जो पार्टी अक़लियतों के मसीहा होने की दम भरती है और उस पार्टी ने इस पार्टी को का गला घोटा है, ये, ये सबसे बड़ा अलमिया है कि जिस पार्टी पर अक़लियत के लोगों ने उम्मीद किया, हमें से हिमायत की, वो पार्टी ने मुसलमानों के दरमियान में, अक़लियतों और दलितों के दरमियान में उठने वाली इस पार्टी को तोड़ दिया। तो इसका मतलब है कि वो पार्टी भी अक़लियतों के हितैषी नहीं है, बल्कि कहीं ना कहीं से माइनॉरिटी के लोगों को रखेल बनाकर रखना चाहती है। इसलिए इसमें ये मत समझिए कि सिर्फ कुछ लोग दगा देकर भाग गए, बल्कि कुछ लोगों ने हमारी पार्टी यानी अक़लियतों और कमज़ोरों की एक पॉलिटिकल ताकत का गला घोट दिया है। ये दोनों बराबर के मुजरिम हैं। उससे पार्टी के सेहत पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। हमारे जितने भी कारकुन हैं, जितने भी हमदर्द हैं, सबके हौसले बुलंद हैं। और owaisi साहब ने ये कहा है कि बिहार के लोगों, सीमांचल के कमज़ोर और दलित लोगों, आप मत घबराओ, किसी के दगा देने से हम पीछे हटने वाले नहीं हैं। हमने आवाज़ लगाई है सीमांचल सहित पूरे बिहार के मज़लूमों के।
के की दवा बनने, उनके दर्द की दवा बनने की, हमने वहाँ के लाचार और बेबस लोगों के मसाइल की वकालत करने की, इस काम में हम कभी पीछे नहीं रहेंगे। ओवैसी साहब ने यकीन दिलाया है और अल्हम्दुलिल्लाह पार्टी के तमाम तर जो हमारे लोग हैं वो लोग हौसलामंद हैं। ये चार गए हैं, चार ख़ानदान जा सकता है, है ना, चार पंचायत को भी मुतासिर नहीं कर पाएंगे।
तो आने वाले चुनाव में सर आप लोग अब कितने विधायक जीत कर आने वाले हैं?
इंशाअल्लाह हम लोगों ने तो उसी दिन कहा था, एक में टूटा था, पाँच लेके आया था, चार टूटे, चौबीस लेकर आऊँगा और इंशाअल्लाह उससे ज़ायद भी। बिहार में नौजवानों को जितना हौसला इस पार्टी के साथ जुड़ने का है, मैं नहीं समझता आज के दिन में कि पूरे मुल्क में कोई ऐसी सियासी जमात होगी जिसके साथ बेलौस कारकुनों की इतनी बड़ी फ़ौज खड़ी होगी। जो हमारे मज़दूर बच्चे, जो परदेसी साथी हैं, चाहे देश के किसी हिस्से में हो या विदेश में हो, उसको एक ही उम्मीद है कि मेरे दर्द की दवा और मेरे दर्द की वकालत अगर कोई कर सकता है तो बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी और Aimim कर सकती है। इसलिए हमारा कतरा कतरा जो है वो Aimim के साथ है। इस पर हम लोग बहुत पुरउम्मीद हैं कि इंशाअल्लाह आने वाली नस्ल के दरमियान में जिस अंदाज से गैरत जगी है तो एक नई राह हम लोग निकालेंगे।
सर Aimim के बारे में अक्सर कहा जाता है कि ये सिर्फ मुसलमानों की ही वकालत करते हैं, लेकिन हाल ही दिनों में मैंने देखा कि एक एमपी में जो एक महिला उम्मीदवार जो जीती है नगर परिषद के चुनाव में, तो उन्होंने सबसे पहले ओवैसी साहब का शुक्रिया अदा किया, एक पांडे करके हैं वो, तो उस पर आप क्या कहना चाहेंगे? जो जो दूसरे जो कम्युनिटी के जो लोग हैं जो समझते हैं कि Aimim सिर्फ मुसलमानों की वकालत करती है, तो उन लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, सवाल ये पैदा होता है, ये कुछ वो बेखबर लोग हैं जिनको पता नहीं है और कुछ मुनाफिक लोग हैं जो जानकर भी इस तरह की बात करते हैं। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब बज़ात ख़ुद बैरिस्टर हैं, कानून की बड़ी जानकारी है, दस्तूर उनको अज़बर है, उनकी पूरी लड़ाई संवैधानिक है कि संविधान को पूरे के पूरे स्थापित करो, कमज़ोरों को, दलितों को, शोषितों को, वंचितों को जो न्याय नहीं मिल पाया है आए दिन पचहत्तर सालों में, उसकी वजह यह है कि संविधान के डायरेक्टिव्स पर अमल नहीं किया गया है। और जब मज़लूम के तरफ से हक की आवाज़ उठती है तो ज़ालिम को इससे बड़ी दिक्कत और परेशानी होती है। तो वो सारे लोग आप देख लेंगे कौन लोग बोलते हैं, आप वहीं तक मत रह जाइए। कुछ लोग तो ये भी कहेंगे कि बीजेपी के भी एजेंट हैं, ये सिर्फ मुसलमानों की बात करते हैं। इन नाहंजार लोगों को बता दीजिए कि मुस्लिम मसाइल हों या दलितों के मसाइल हों, अगर कोई भी या देश के हित का मसला हो, देश के सरहदों की हिफाजत का मसला हो, कौन ऐसा इशू है जनहित का, जन सरोकार का, जिस पर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी बहुत ही स्ट्रांगली अपनी बात को नहीं रखते हैं। तो इन अफवाहों पे मत जाइए। ओवैसी साहब ने खुद जीएचएमसी में हैदराबाद की म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने अपनी हिमायत से गैर मुस्लिम भाइयों को भी वहाँ पर डिप्टी मेयर बनाने का काम किया है।
तो क्या बिहार में आप आप लोग इलेक्शन लड़ेंगे तो यहाँ पे हिंदू?
आपको भी पता होना चाहिए कि पिछले दिनों में भी 2015 में भी हमारी पार्टी से आ, इलेक्शन लड़े, है ना, प्रोफेसर अमित पासवान इलेक्शन लड़े। पिछले दिनों में भी आ, उसके बाद भी 2020 में भी लड़े हमारे दरमियान में से, है ना। तो हम लोग पूरे तौर पर इस मामले को लेके चल रहे हैं। हम हिंदू और मुसलमानों की लड़ाई नहीं बल्कि हम इंसाफ की लड़ाई लड़ते हैं और मुल्क में बसने वाले लोगों को ज़ात और मज़हब के खाने में नहीं बांटते हैं, बल्कि भारत का हर एक को सपूत समझकर उनके मसाइल की वकालत करना अपनी ज़िम्मेदारी समझते हैं।
तो सर आप हमारे कैम हमारे चैनल के माध्यम से आप जो भारत की जो जनता है उनको ये बता दें कि आप जो है सभी कम्युनिटी को लेकर चलेंगे अपने पार्टी में, सभी को सीट देंगे।
मुझको ये बताने की ज़रूरत नहीं है, पार्लियामेंट के कार्रवाई को लोग देख लें कि बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने सिर्फ किसी एक की बात नहीं की बल्कि समूह की बात की, भारत की बात की, भारत की अखंडता की बात की, भारत की समरसता की बात की, सौहार्द की बात की, भारत के सरहदों की हिफाजत की बात की, हिंदू और मुसलमान, सिख और ईसाई से ऊपर उठकर भारत के जन जन और कन कन की वकालत की है। इसलिए हमारी पार्टी पूरे तौर पर दस्तूर और आइन जो संविधान है उसकी पासदार है और मज़हब ज़ात से ऊपर उठकर मज़लूमों की फरियाद सुनने वाली और इंसाफ की आवाज़ लगाने वाली जमात है।
सर एक चीज़ और मैंने देखा था सोशल मीडिया पे कि आपके जो चार विधायक जो छोड़ के चले गए उन लोगों का कहना है कि आपके भाइयों ने उनके साथ जो है मनमाने ढंग से जो है व्यवहार गलत करते थे, जिसकी वजह से हम लोग जो है उनका रवैया सही नहीं था, जिसकी वजह से हम लोग छोड़ के गए।
देखिए, <clears throat> झूठ बोलने के लिए अपनी कोताहियों पर, अपनी नाकामियों पर, अपनी ज़मीर फरोशी पर पर्दा डालने के लिए बहुत कुछ बोलेंगे। सच पहले क्या बोले थे, जब तेजस्वी जी के साथ इनकी जमात वहाँ पर गई थी तो क्या बोले थे कि हम लोग सेकुलरिज्म को मजबूत करने के लिए आए हैं। कहीं कह रहे हैं कि साहब हम लोगों को मौका नहीं दिया जा रहा था, कहीं कह रहे हैं कि उनके भाई ओवैसी साहब से मिले, अभी अभी मिल के आए थे, ईद मिलन में गए थे, कोई शिकायत नहीं, हमसे कोई शिकायत नहीं। ये बहाना तलाश करते हैं। और ये याद रखिए, बहुत पुराना कौल है, डरो उस शख्स पर जिस पर तुमने एहसान किया है। चूँकि पार्टी का टिकट देने में हम लोगों ने किया और छोटे भाई ने उन लोगों पर कुछ एहसान किया था कि उनको कम अज़ कम राजनीति के डगर पे चलाने के लिए उसकी रहनुमाई की थी, तो जाहिर है कि मोहसिन को देखकर तो दिक्कत होती है, इल्ज़ाम ये लगाएंगे, मेरा इल्ज़ाम की पैरवी नहीं। ये ज़माने का हमेशा दस्तूर रहा है कि अपनी नाकामी को छुपाने के लिए दूसरों पर लोग इल्ज़ाम लगाते रहे।
सर अभी आपने दौरा किया था कुछ दिन पहले, तो वहाँ पे मौलाना साहब के साथ प्रोग्राम कर रहे थे, तो कुछ आरजेडी के जो लोग हैं वो विरोध करके आपके प्रोग्राम को वहाँ पे स्थगित करवा दिया, तो क्या मामला था?
मामला ये है कि जब आदमी दलील जिसके पास नहीं होती है तो वो ताकत का इस्तेमाल करता है।
तस्लीमुद्दीन साहब वो नेता थे जो आँख में आँख डालकर बात करना सिखाते थे और उनका बेटा आँख से आँख नहीं बल्कि किसी के पाँव में आँख लगाता है। और मामला ये है कि तस्लीमुद्दीन साहब वो नेता थे जो अपने आलोचकों की बात भी सुनते थे और तस्लीमुद्दीन साहब के साहबजादे हैं जिनको आलोचकों को सुनने की ताब भी नहीं है और वो मीटिंग उनकी भी नहीं थी। आपने देखा कि चंद लौंडे बदमाशी कर रहे थे और कितनी भीड़ थी, अगर वो भीड़ उठ जाती तो उनकी बूटी बूटी हो जाती। लेकिन ये Aimim की शराफत है कि हम नापाकी को नापाकी से नहीं, हम नापाकी को पाक पानी से धोते हैं। हम नफ़रत की जगह पर नफ़रत नहीं बल्कि हम अदल इंसाफ की बात करते हैं। ये उनकी नाकामी। मैंने पैगाम दिया वहाँ कि मेरी बात सुनने में दिक्कत हो रही है, जो कि हक बात कहने आया हूँ। अगर बात कहने का सलीका है और कहना चाहते हो तो मेरे यहाँ मैं स्टेज सजा देता हूँ, है ना। जिस पार्टी से टिकट ली, जिससे फरियाद करी, वाह रे वाह, जिसकी बिल्ली उसी को म्यूं, है ना, जिसके टिकट पे जीत के आए उसी से आंख लड़ाते हो। अगर गैरत, इज्जत, हमीयत बाकी थी, पार्टी से रिजाइन करके लड़ जाते, तब कहते कि नहीं जमा मर्द हो, है ना। आ, गोद किसी के गोद में जन्म लिया और नाम किसी का लिखा रहा है, <laughs> कैसा लगेगा?
सर आप लोग तो, तो अब ऐसे ही आरजेडी को तो बैक से सपोर्ट करने वाले ही थे अगर वो सरकार में आते तो, लेकिन फिर ऐसा क्यों आरजेडी?
अच्छा हुआ आरजेडी का चेहरा बेनकाब हुआ। जब हुकूमत, हम लोगों ने इलेक्शन से पहले भी मुफाहमत करने की अपनी पेशकश की थी। बाज़ाब्ता सितंबर के महीने में 2019 में हम लोगों ने पटने में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया और मिल्ली तंजीमों को भी जो सेकुलर वोटों के बिखराव के बारे में फ़िक्रमंद थे उनसे भी गुजारिश की कि जो कोई सेकुलर एक महाज बने हम उसका हिस्सा बनना चाहते हैं। लेकिन इन लोगों ने वहाँ भी हम लोगों को मकाम नहीं दिया। लेकिन जब इलेक्शन का नतीजा हो गया और राजद की हुकूमत नहीं बन पाई तो लालू जी का दर्जनों बार फ़ोन आया। ओवैसी साहब से बात करने की बड़ी कोशिश की। ओवैसी साहब ने यह कह दिया कि अगर लालू जी की हुकूमत बनती है तो हमारे पांचों आदमी बिला शर्त उनकी हिमायत करेंगे, है ना। वो अठारह लेकर आए, हम पांच उसके साथ जाने के लिए तैयार हैं। ये ला नहीं सके, हुकूमत बना नहीं सके, ये इनका मामला था। लेकिन हाउस में जब स्पीकर का इंतखाब होने का मामला हुआ, हम पांचों अरकान उनके साथ थे। हाउस में मुद्दों पर भी उनका साथ देते रहे। इस दगाबाजी के वाक़े से कबल एक महीना पहले हम लोग अपने पार्टी के तीन ज़िम्मेदार, मैं ख़ुद, पार्टी के जनरल सेक्रेटरी जनाब इंजीनियर आफ्ताब अहमद साहब, पार्टी के यूथ प्रेसिडेंट एडवोकेट आदिल हसन साहब, तीनों हम लोग गए। इत्तेफाक से लालू जी से भी मुलाकात हुई और तेजस्वी जी भी बैठे हुए थे। ओवैसी साहब ने खैरियत जाननी चाहिए थी।
और हम लोगों ने उनकी खैरियत तलबी की और आते वक्त हम लोगों ने एक अंदेशे का इजहार किया कि मीडिया के ज़रिए से और कुछ अफवाहें ऐसी मिल रही हैं कि राजद पार्टी को तोड़ने की कोशिश कर रही है। तो हम लोग तो हर महाज पे आपके साथ हैं, तो फिर हमारे पार्टी को तोड़ने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? ये बात हम लोगों ने कह दिया था। तो लालू जी तो दमसाद कर रह गए थे और बहरहाल, लेकिन मन में जो कुछ थे तो मैं समझता हूँ कि लालू जी, अब मैं एक मेरे ख्याल होता है शायद कि लालू जी पूरे तौर पर कुव्वत फ़ैसला रखते तो शायद वो कदम नहीं उठाते। तेजस्वी जी और तेजस्वी की जी की जो मंडली है उसने गलत फ़ैसला करके जिस अकलियत के दम पर उनकी सरकार बनी बनती रही है और जिस पर उम्मीद करते हैं बनाने की, उसके दरमियान की राजनीतिक शक्ति का गला घोटने का काम किया उसने।
तो शहाबुद्दीन के परिवार को भी अभी तक तेजस्वी यादव को ऐसा सीट नहीं दी उनके माँ उसामा के माँ को।
आ, भाई पुरानी तारीख देख लीजिए, पुरानी तारीख देख लीजिए, जिन लोगों ने एहसान किया है ठुकराए गए हैं वो लोग।
सर आखिर में सर समस्तीपुर में आप मौजूद हैं और समस्तीपुर में आने वाले दिनों में आप क्या आपकी पार्टी यहाँ पे इलेक्शन?
मेरी पार्टी समस्तीपुर में नहीं, पूरे बिहार में तैयारी कर रही है। हम मुमकिन तौर पर सीटों की तलाश कर रहे हैं, अपने तंजीमी ढांचे को आगे बढ़ा रहे हैं, कारकुन साजी का काम कर रहे हैं। पूरे बिहार के हालात पर हम लोगों की नज़र है और इंशाअल्लाह मैं समझता हूँ पूरी तवानाई के साथ Aimim आने वाले दिनों में कोई गठबंधन बना तब भी और न बना तब भी मैं समझता हूँ कि बड़े हिस्से पर इलेक्शन लड़ने की तैयारी करेंगे।
सर सर आखिर एक, एक और सवाल सर, बारिश नगर से अफसार हैदरी काफ़ी मेहनत करते हैं, आपके पार्टी के हैं जो अभी यहाँ पर थे, तो उनको बारे में क्या सोचें?
अच्छा काम अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं मेरी पार्टी में आता आते अमीर है, लीडर के फैसले को फॉलो करना जिम्मेदारी है। मेरा लीडर जिसको जो फैसला करेगा उसको सर तस्लीम खम करने के लिए अख्तरुल ईमान तैयार है। और हम चाहते हैं कि जब तक पार्टी में डिसिप्लिन पैदा नहीं हो जाए कि अपने अमीर की अताअत की जाए, उस वक्त तक वो पार्टी मजबूत मुस्तहकम नहीं हो सकती।
बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। ये थे हमारे साथ बात कर रहे थे Aimim के प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान साहब और हमारे साथ उनके तो मैं हूं आपका दोस्त साहिल शफीक, आप देख रहे हैं Janta Ki Aawaz Aap Tak. इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट करें और आप अगर Aimim के चाहने वाले हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और दोस्तों Janta Ki Aawaz Aap Tak को सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पे आप फॉलो कर सकते हैं। फिलहाल अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो Janta Ki Aawaz Aap Tak को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकॉन को दबा ले ताकि हर ताज़ा अपडेट आपको मिलता रहेगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।
सब्सक्राइब करें Janta Ki Aawaz Aap Tak को और बेल आइकन को दबाएं और पाएं सबसे पहले न्यूज़।